गाइस, आपका हमारा eudemonia classes पे फिर से स्वागत है। आप मैं आज एक न्यू वीडियो के साथ आई हूँ आपके लिए। ये part-4 होगा और इसमें हम देखेंगे NONVERBALCOMMUNICATION के टाइप्स, नॉन वर्बल कौन-कौन से communication होते हैं। इसमें आप देख सक-, इसमें आप देख सकते हो सबसे पहले पैरालिंग्विस्टिक है। पैरालिंग्विस्टिक का मतलब होता है, पैरालिंग्विस्टिक communication का मतलब होता है, जैसा मैंने पहले भी वीडियोस में बताया था, जहाँ पर आपका बात मायने नहीं रखता है, आपका बताने का ढंग मायने रखता है, है ना, बताने का तरीका क्या है। तो पैरालिंग्विस्टिक है ये बताने का ढंग आपका, ये नॉन वर्बल है। इसके बाद आएगा काइनेसिक्स। अ, ये जो काइनेसिक्स होते हैं इसका मतलब होता है आपका मूवमेंट। ये आपके बॉडी मूवमेंट्स होते हैं, जैसे हाथ पाँव हिल रहे हैं या फेस के हाव भाव, मतलब आपका बॉडी के जो मूवमेंट होते हैं वो काइनेसिक्स होते हैं, जो आपके बारे में आपका NONVERBALCOMMUNICATION करते हैं, बताते हैं। इसके बाद है हैप्टिक्स। हैप्टिक्स टच की स्टडी होती है। कोई आपके कंधे पे हाथ रखेगा, कोई आपके फेस पे हाथ रखेगा, आ, तो इस तरीके से टच से आपको पता लग जाता है अच्छा टच, बुरा टच, या क्या कहना चाह रहा है सामने वाला बंदा उस टच के थ्रू। फिर क्रोमेटिक्स होता है। क्रोमेटिक्स मतलब होता है जब आप कलर्स के थ्रू communication करते हो, जैसे आप ट्रैफिक सिग्नल देखते हो, रेड और ग्रीन वाला सिंबल, अ, ग्रीन पे जाओ, तो ये बताने के लिए रे-, अ, जो आपकी ये लाइट है, रेड लाइट है, ये खुद थोड़ी उठ के आ जाती है, जा जा निकल, इसके आगे निकल, निकलना चालू कर, ऐसे थोड़ी बोलती है, वो खुद नहीं बोलती, वो कलर के थ्रू आपको बताती है कि भाई चला जा, यहाँ क्यों खड़ा है, मरेगा क्या, <laughs> ठीक है। तो इस तरीके से communication होता है, वो लाइट करती है, कलर्स करते हैं, बेसिकली कलर्स भी communication करते हैं। अब जैसे आपने देखा होगा रेड कलर डेंजर का होता है और वही लड़की शादी में भी रेड कलर पहन के आती है, तो आप समझ सकते हो कितनी शादी करना कितना ख़तरनाक या अच्छा हो सकता है, ठीक है। तो बीच बीच में जोक डाल दिया मैंने। इसके अलावा आप देख सकते हो ये आपका हो गया क्रोमेटिक्स। इसमें आप देख सकते हो कलर्स के थ्रू। फिर आएंगे क्रोनेमिक्स के थ्रू। क्रोनेमिक्स का मतलब होता है टाइम, टाइम की स्टडी। अब जैसे सुबह सुबह का वक्त है, सुबह सुबह मैं यो यो हनी सिंह तो बजा नहीं सकती हूँ, सुबह सुबह के टाइम पे भ-, भजन कीर्तन बजता है। आपके पापा उठकर एक लापड़ मारेंगे सुबह सुबह ही, अगर सुबह सुबह ही आप 7-8 बजे हनी सिंह चलाने बैठ गए तो, है ना। सुबह सुबह भगवान की पूजा का टाइम होता है, तो उस टाइम आप ये वाला काम नहीं कर सकते हो। तो ये हो गया क्रोनोमिक्स, टाइम के अकॉर्डिंग आपका communication हो रहा है। फिर आप देखोगे प्रॉक्सिमिक्स। प्रॉक्सिमिक्स, अ, इज अ डिस्टेंस का स्टडी। आप डिस्टेंस की स्टडी कर रहे हो, ये एडवर्ड हॉल ने दिया था नाइनटीन सिक्सटीज़ में, डिस्टेंस के अकॉर्डिंग बातचीत। जैसे आप देखोगे इंटीमेट, इंटीमेट वाली स्टडी जो होती है वो होती है 0 से 1.5 फीट। अगर कोई मेरे इतने क्लोज खड़ा है तो इसका मतलब उसका और मेरा communication क्लोज है, मतलब हम एक दूसरे को बहुत ज़्यादा जानते हैं, फैमिली मेम्बर है वो मेरा, तभी हम इतना क्लोज होके बात कर रहे हैं, तो वो इंटीमेट हो गया जो इतने डिस्टेंस पे खड़ा होता है।
फिर इसके बाद हो गया आपका पर्सनल। अगर मैं पर्सनल की बात करूँ तो पर्सनल 1.5 से 4 फीट है। ये भी मेरे जान पहचान के लोग हो सकते हैं, फ्रेंड्स हो सकते हैं, फ्रेंड सर्कल में हो सकता है ये डिस्टेंस, तो पर्सनल हो गया। फिर आएगा सोशल, जो ऐसी हैं आस पड़ोसी हो सकते हैं आपके, आ, उनके साथ आपका डिस्टेंस होता है चार से दस फीट का। पब्लिक, जो भीड़ भाड़ में आप जिसको जानते नहीं हो, बारह फीट का डिस्टेंस रखते हो। ये इस तरीके से एडवर्ड हॉल ने हमें प्रॉक्सिमिक्स की स्टडी बताई है। इनको पढ़कर भी हम जान सकते हैं कि ये पर्सन का communication कैसा है। इसके बाद हम बात करेंगे, इसके बाद हम बात करेंगे ऑक्यूल ऑक्यूले ऑक्यूलिक्स ऑक्यूलिक्स इसका मतलब होता है, इसके बाद हम बात कर रहे थे ऑक्यूलिक्स। इसका मतलब होता है आँखों के थ्रू जो communication होता है आपका, वो होता है ऑक्यूलिक्स। उसके बाद हम बात करेंगे ड्रेस अपीयरेंस, आपका पहनावे से आपका पता लग जाता है कि आप किस तरीके की पर्सनालिटी हैं। आपके फेशियल एक्सप्रेशन, आपका देखना आ, फेस के थ्रू पता लग जाता है आपका आ, किस तरीके से आप देख रहे हो, उससे आपका पता लग जाता है, communication होता है। फिर आप देखोगे मेहराबियन मॉडल, ये फेमस क्वेश्चन है। मेहराबियन मॉडल में क्या होता है, शब्द सेवन परसेंट होते हैं। मतलब जब आप communication करते हो तो आपकी शब्द की कीमत सेवन परसेंट है, सेवन परसेंट ही शब्द होते हैं। और जो वोकल्स होता है, ऑडियो होता है, उससे थर्टी एट परसेंट communication होता है। और जो नॉन वर्बल होता है, बात करते करते हाव भाव, आँख, नाक, हाथ पैर मटकाते हुए हैं जो हम, वो फिफ्टी फाइव परसेंट communication करते हैं। तो communication में नॉन वर्बल का इतना ज़्यादा रोल होता है, आप देख सकते हो। तो ये रूल है seven thirty eight and fifty five. इसके बाद हम बात करेंगे इंटरकल्चरल communication. इंटरकल्चरल का मतलब है जब डिफरेंट कल्चर के लोग आपस में communication करते हैं, बात करते हैं। इसमें चार बैरियर्स भी होते हैं जो इंटरकल्चरल communication होते हैं। एक तो होता है प्रीजुडिस, इसका मतलब जो हम पहले से ही बनी बनाई धारणाएं बना लेते हैं, डिस्क्रिमिनेशन करते हैं दूसरे के कल्चर के प्रति कि ये अच्छा नहीं है, इसके कल्चर का ये नहीं करना चाहिए। स्टीरियोटाइपिंग वही आपका जो प्रीजुडिस की तरह होता है, आप पहले से ही कुछ सोच समझ के चलते हो अपने दिमाग में। एथनोसेंट्रिसिज्म मतलब मेरा धर्म सबसे सुपीरियर है, मेरी कास्ट सुपीरियर है, इस तरीके से जो आप अपने कल्चर के प्रति बना लेते हो। आई थिंक कि मैंने शॉर्ट में आपको अच्छे से समझा दिया होगा। आप हमारा पेपर वन के लिए चैनल मस्ट फॉलो करें, ये बिल्कुल बेसिक टू एडवांस जाता है। आपको ऐसा कंटेंट और ऐसी क्लास मैं गारंटी देती हूँ और कहीं नहीं मिलेगी। आप मस्ट फॉलो करो, आपका एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन अपीयर होने के पूरे पूरे चांस है। और जो ना आए आप मुझे आकर बता भी सकते हैं, ठीक है। तो thank you so much, must join our classes. मैं ऑनलाइन टीचिंग भी देती हूँ पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट्स को। अगर आप में से कोई पॉलिटिकल साइंस का है और ज्वाइन करना चाहता है तो वो ज़रूर करे। और अगर कोई हिंदी लिटरेचर का है तो कोमल गुप्ता मैम है हमारे चैनल पे, वो हिंदी लिटरेचर की क्लासेस लेती हैं। Thank you so much. ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें एंड फॉलो करें। Thank you.